सबसे पहले जानिए इनका जन्म कब हुआ था, तो 9 दिसंबर 1929 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इनका जन्म हुआ। ध्यान से समझिए कब जन्म हुआ था, 9 दिसंबर 1929 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ में हुआ था। क्लियर है, जन्म 9 दिसंबर 1929 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इनका जन्म हुआ। इन्होंने लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। देखिए मैंने मोटे-मोटे तौर पर इन बातों को लिखा हुआ है। तो क्या लिखा है कि जो जन्म है इनका 9 दिसंबर 1929 को उत्तर प्रदेश के लखनऊ में हुआ। लखनऊ विश्वविद्यालय से इन्होंने एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। इन्होंने प्रचुर माध्यम में पद्य और गद्य लिखे हैं और 1990 में दिल्ली में इस महान साहित्यकार ने इस संसार से विदा ले ली, यानी 1990 में इनकी मृत्यु हो गई। ठीक है, तो अब है इनकी रचनाएं। रचनाएं बहुत ही सिंपल है। सीढ़ियों पर धूप में, पहली रचना सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो जल्दी हंसो, और लोग भूल गए हैं। दो रचनाएं वैसे आपसे पूछी जाती है, लेकिन मैंने तीन लिखी हुई है, तो आप लिख लीजिएगा कि सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं। अब देखते हैं रघुवीर सहाय जी का भाव पक्ष। देखिए भाव पक्ष में के अंतर्गत क्या है, इनके काव्य में मध्यम वर्गीय जीवन का चित्रण तथा भ्रष्टाचार का चित्रण किया है। इन्होंने अपने काव्य में क्या किया है, एक तो मध्यम वर्गीय जीवन का चित्रण किया, साथ ही साथ भ्रष्टाचार का चित्रण किया हुआ है। तथा सहाय जी की जो कहानी में राजनीतिक या सामाजिक चेतना देखने को मिलती है, यानी कि राजनीतिक की चेतना भी और सामाजिक चेतना भी देखने को इनके भाव पक्ष में मिलती है। यानी कि इनके जो कहानी है बताई इन्होंने, उसमें राजनीतिक और सामाजिक चेतना भी देखने को मिलेगी। तो इस तरह था इनका भाव पक्ष। चलिए अब देखते हैं कला पक्ष। ये कला के प्रति सजग कवि है। इनकी जो भाषा शुद्ध खड़ी बोली है। इन्होंने अपनी कृतियों में जो इन्होंने रचनाएं रची उसमें अलंकार, छंद, विभिन्न प्रकार की शैली आदि का प्रयोग भी किया हुआ है। तो ये कला के प्रति सजग कवि रहे। इनकी भाषा शुद्ध खड़ी बोली रही। इन्होंने अपनी कृतियों में अलंकार, छंद तथा विभिन्न प्रकार की शैली आदि का प्रयोग भी किया हुआ है। तो सिंपल सी बात है, देखिए कला पक्ष में हर एक की जो कला पक्ष रहेगी उसके अंतर्गत इन्होंने रचनाओं में किस तरह का प्रयोग किया, अलंकारों का प्रयोग किया, छंदों का प्रयोग किया, कैसी इनकी बोली रही, इन सब के बारे में कला पक्ष के अंतर्गत लिखा रहता है। और भाव पक्ष के अंतर्गत इनका जो भाव था, इन्होंने किसके प्रति इनकी रचनाओं में भाव देखने को मिलता है। जैसे मान लीजिए आप तुलसीदास जी का लिख रहे हैं, तुलसीदास जी का जो भाव था भक्ति भाव के थे, ठीक है, तो उनके जो भाव पक्ष के अंतर्गत आएगा ये श्री राम जी के अनन्य भक्त थे, इन यानी कि इनका जो भाव था वो क्या था, भक्ति का, ठीक है। तो इसी तरह भाव पक्ष के अंतर्गत उनका विचार आते हैं और कला के अंतर्गत इन्होंने किस तरह किसी की कला का प्रयोग करके इन्होंने रचनाएं की, तो अलंकारों का प्रयोग किया, छंदों का प्रयोग किया, शुद्ध खड़ी बोली का प्रयोग किया, सिंपल सी बात है। अब देख लेते हैं अंतिम साहित्य में स्थान। साहित्य में स्थान, रघुवीर सहाय जी का साहित्य में एक महत्वपूर्ण स्थान है। इनके योगदान के लिए हिंदी साहित्य सदा ही इनका ऋणी रहेगा। जो इन्होंने हमारे हिंदी साहित्य के लिए क्या किया है वह अतुल्य है। इस कारण से इनका जो महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है, इन्हें एक उच्च स्थान दिया गया है और इनके योगदान के लिए हिंदी साहित्य इन्हें सदा ही स्मरणीय करेगा या ऋणी रहेगा। देखिए साहित्य में स्थान, कोई भी आपका कवि हो, लेखक हो, कोई भी हो, आप उसमें सर्वश्रेष्ठ लिख सकते हैं, सर्वोच्च लिख सकते हैं, महत्वपूर्ण लिख सकते हैं, विशिष्ट स्थान लिख सकते हैं। ये आप साहित्य में स्थान की ट्रिक समझ लीजिए कि आपको याद भी नहीं है तब भी आप डायरेक्ट ही लिख दीजिएगा कोई विशिष्ट स्थान है, बस प्रथम स्थान मत लिखिएगा, क्योंकि प्रथम का मतलब होता है सबसे पहले नंबर का। तो आपको यदि याद नहीं है कि प्रथम कौन है तो सीधी सी बात है, इस कारण से आप डायरेक्ट लिख दीजिएगा, विशिष्ट स्थान लिख सकते हैं, महत्वपूर्ण स्थान लिख सकते हैं, सर्वश्रेष्ठ स्थान लिख सकते हैं। क्लियर है? तो ये था इनका साहित्य में स्थान।